नमस्कार दोस्तों, study with happiness में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश पीसीएस परीक्षा की। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो पसंद आए तो अंत में लाइक भी कर सकते हैं। दोस्तों कई अभ्यर्थी पूछ रहे हैं अलग अलग पोस्टों को लेकर। जैसे कि आपको पता है कि जो अपर पीसीएस की परीक्षा है ये एक कंबाइंड परीक्षा होती है जिसके अंदर काफ़ी सारे पद होते हैं, चाहे वो नायब तहसीलदार का हो या फिर बीडीओ का हो या फिर हमारा डीएसपी का हो। उसी में ही एक पद होता है दोस्तों एआरटीओ। तो लोग जानना चाह रहे हैं कि जो पर्टिकुलर ये जो पोस्टें हैं, चाहे एआरटीओ हो या डीएसपी हो या डिप्टी कलेक्टर है, इनमें कितने कितने पद हैं। दोस्तों अभी आपको ओवरऑल तो पता चल ही चुका है कि इस समय जो विज्ञापन में लिखा हुआ है वो तो 200 पद हैं, और ये भी बात निकल के आ रही है कि इसमें पद बढ़ाए जाएंगे। मगर दोस्तों मैंने पहले भी आपको बताया कि जितने भी पद बढ़ेंगे वो सिर्फ तभी तक बढ़ाए जाएंगे जब तक कि प्री का रिजल्ट नहीं आ जाता, उसके बाद पदों में कोई वृद्धि नहीं होगी। ठीक है, तो हम देखते हैं दोस्तों कि क्या ये जानकारी निकाली जा सकती है। अभी आपने जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखा होगा यहाँ पर, जहाँ से आपने अप्लाई किया होगा, वहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर टोटल पोस्ट में आपको 200 दिखाया है। ठीक है, और इसे ख-, इस पर आप जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पर अभी ये भी जानकारी नहीं है कि अनरिजर्व की कितनी है, ओबीसी की कितनी है, या फिर अलग-अलग कैटेगरी वाइज जो है इसके अंदर अभी आपको नहीं बताया गया है। ठीक है, अब दोस्तों ये जितने भी आप पद देख रहे हैं यहाँ पर बहुत सारे पद हैं। अब इसका मतलब जो पद लिखा हुआ है ये ज़रूरी नहीं है कि उसकी कोई ना कोई पोस्ट ज़रूर हो। ध्यान से समझिएगा दोस्तों, होता क्या है कि जब भी अपर पीसीएस का फॉर्म आता है तो उसमें ये बताया गया है कि भाई टोटल इसमें इतने तरीके की परीक्षा होती है, चाहे वो डिप्टी कलेक्टर हो, डीएसपी हो, या जितने भी आप पद देख रहे हैं, हो सकता है कि कुछ इसमें पद ऐसे हों जिनमें वैकेंसी बिल्कुल भी ना हो। ठीक है, और ये बात मैं ऐसे ही नहीं कह रहा हूँ आपको, ये मैं बात कह रहा हूँ आपको, मैं बता देता हूँ कि किस बिना पे कह रहा हूँ। ये आप देख सकते हैं कि 2017 का रिजल्ट है अपर पीसीएस का, और इसमें 27 पोस्टों के लिए ही रिजल्ट जारी हुआ है, यानी कि जिसमें पद हैं वही तो जारी किया जाएगा। बस कई बार आपने एसएससी में भी देखा होगा दोस्तों, एसएससी सीजीएल की जो परीक्षा होती है, नोटिफिकेशन के अंदर सारे पद लिखे जाएंगे जो कि उस परीक्षा के द्वारा भरे जाते हैं। अब मान लीजिए कि उस पद के लिए अधियाचन ही नहीं आया तो वो नील हो गई, आप समझ रहे होंगे दोस्तों। तो इसलिए अगर पर्टिकुलर आप किसी एक पोस्ट के लिए देख रहे हैं कि सब रजिस्ट्रार के लिए या फिर एग्जीक्यूटिव ऑफिसर के लिए या डिप्टी जेलर के लिए, तो ऐसे अभी कोई नहीं बता सकता कि किसमें कितने पद हैं। ठीक है, हो सकता है उसमें ब्लैंक भी हो और हो सकता है कि उसमें बहुत ज़्यादा भी पद हों। और स्पेशल क्वालिफिकेशन वाले भी पद हैं दोस्तों, जैसे कि आप ये देखेंगे कि सब रजिस्ट्रार है, इसमें लॉ की ग्रेजुएट मांगा गया है, और जो आप देखेंगे डिस्ट्रिक्ट बेसिक शिक्षा अधिकारी पोस्ट ग्रेजुएशन है, यहाँ पर सिर्फ पोस्ट ग्रेजुएशन है, स्पेशलाइजेशन नहीं है। यानी कि अगर आपने एम ए, एम कॉम या फिर कोई और मास्टर डिग्री, एम बी ए जो भी कर रखा है, आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल होंगे। ठीक है दोस्तों, उसी तरीके से जितनी भी स्पेशल क्वालिफिकेशन वाली पोस्टें हैं उन्हें सेपरेट दिया गया है, मगर इसके अलावा जितनी भी आप पोस्टें देख रहे हैं उसमें साधारण स्नातक की ही आवश्यकता है।
अब दोस्तों फिर भी क्योंकि मैंने जो पुराना रिजल्ट देखा है उसके ज़रिए मैं आपको बता देता हूँ कि जो ज़्यादातर पद होते हैं अपर पीसीएस के वो किस में आपको ज़्यादा मिलेंगे, ठीक है। सबसे पहला पद तो दोस्तों यही है आपका डिप्टी कलेक्टर के पद होने ही होने हैं, डीएसपी के भी पद होंगे, मगर डीएसपी के पद जो है वो डिप्टी कलेक्टर से ज़्यादा होते हैं, ठीक है। फिर दोस्तों जो आपको ज़्यादा पद देखने को मिलेंगे इसके बाद वो बीडीओ के मिलेंगे, डीएसपी से भी ज़्यादा होते हैं दोस्तों बीडीओ के पद, क्योंकि खंड है ये एक, और एक ज़िले के अंदर कई खंड होते हैं, तो यहाँ पर जो है आपको बीडीओ के पद ज़्यादा देखने को मिलेंगे। इसके अलावा दोस्तों अगर मैं चौथे नंबर पे बताऊं कि आपको सबसे ज़्यादा पद कहाँ देखने को मिलेंगे, वो होगा नायब तहसीलदार। नायब तहसीलदार के भी जो अगर आप सैंक्शन पद देखेंगे यूपी के अंदर वो काफ़ी ज़्यादा हैं, और इन सभी के अंदर आप देखें कि साधारण स्नातक है, इनके लिए तो स्पेशल क्वालिफिकेशन है ही नहीं। तो ये जितने भी मैंने आपको चार पद बताए, डिप्टी कलेक्टर, डीएसपी, बीडीओ और नायब तहसीलदार, तो ये 200 पद है ना, तो भले ही किसी में कितने भी कम पद क्यों ना हो, मगर इन चारों में तो ये पद आपको मिलेंगे ही मिलेंगे। और ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि आने वाले समय में जो है पदों की संख्या में जैसे जैसे अधियाचन प्राप्त होंगे बढ़ेगी संख्या। तो आप लोग जो है तैयारी करते रहें और जो भी इन्फॉर्मेशन होगी मैं अपने चैनल के माध्यम से उपलब्ध कराऊंगा गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड। और दोस्तों जो हमारी लाइव मॉक टेस्ट की टाइमिंग है वो है रात को 11 बजे, अगर आप चाहें तो उसे ज्वाइन कर सकते हैं। जल्द मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।